Everyone, welcome to my YouTube channel Mahikanti teaching. आज हम square root निकालने के लिए long division method और prime factorisation method दोनों मेथड हम सीखेंगे। 6724 इस नंबर का हमें square root long division method से निकालना है। ओके, डिवीजन मेथड से square root कैलकुलेट करोगे तो हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें नंबर की पेयरिंग करना है। नंबर की पेयरिंग हम कैसे करते हैं, राइट से लेफ्ट जाते हैं, मीन्स हम यहाँ से नंबर की पेयरिंग करना स्टार्ट करेंगे। ओके, सिक्सटी सेवन, टू से लेके टेन तक के स्क्वायर में हम चेक करेंगे सिक्सटी सेवन से छोटा नंबर, मीन्स से छोटा नंबर क्या होगा, सिक्सटी फोर, मीन्स एट लिखेंगे यहाँ पर। और जो नंबर हम यहाँ पर लिखेंगे उसी नंबर को हमें यहाँ पर लिखना है, क्योंकि हम square root के लिए डिवीज़न कर रहे हैं और हम यहाँ पर मल्टीप्लाई करते हैं। एट एट से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास आ जाएगा सिक्सटी फोर। माइनस कर देंगे, सेवन में से फोर को माइनस करना है हमें, हमारे पास आ जाएगा थ्री। यहाँ से हम सिंगल डिजिट नंबर कैरी नहीं करेंगे, हम यहाँ पे जो नंबर हमने पेयरिंग किया था पेयर में ही नंबर यहाँ पर लेंगे। ठीक है, ट्वेंटी फोर को हम यहाँ पर लिख लेंगे। रूट के लिए अगर आप डिवीजन कर रहे हो तो मीन सिंगल डिजिट नंबर को नहीं पिक करोगे। यहाँ पर आपको लिखना है एट प्लस एट सिक्सटीन। आपको सिक्सटीन के टेबल में थर्टी टू से छोटा या थर्टी टू के बराबर कोई नंबर देखना है। सिक्सटीन टू जा थर्टी टू होता है, मीन्स आप क्या करोगे, सिक्सटीन टू को टू से ही मल्टीप्लाई करोगे। जो नंबर आप यहाँ पर लोगे उसी नंबर से आपको मल्टीप्लाई करना। अगर आप यहाँ पर थ्री लिखोगे मीन्स आपको यहाँ पर थ्री लिखना है और फिर आप मल्टीप्लाई करके चेक करोगे क्या नंबर आ रहा है। ओके, फोर को फोर से मल्टीप्लाई, फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई। ओके, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू वन ज़ा टू प्लस वन थ्री। ओके, हमें हमारा नंबर मिल गया सेम, मीन्स हमें रिमाइंडर जीरो चाहिए। लास्ट माइनस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा जीरो। यहाँ पर आप क्या लिखोगे, टू से आपने मल्टीप्लाई किया था मीन्स टू, जिस नंबर आप यहाँ लिखोगे सेम उसी नंबर को आपको यहाँ पर भी लिखना है। ओके, जिस नंबर से हमने मल्टीप्लाई किया था। ये हमारे पास आ गया eighty two square root, means square root six thousand seven hundred twenty four equal to eighty two. ये हमारा आंसर है। मेथड है prime factorisation method. ओके, हमारे पास नंबर है और आपको इसका यूनिट डिजिट नंबर देखना है, फोर है, मीन्स इवन नंबर है, टू से डिविजिबल हो जाएगा। टू से हम इस नंबर को डिवाइड कर देंगे। टू इज अ सिक्स, टू नाइन ज़ एटीन, टू टू ज़ फोर। डिजिट नंबर टू है, इवन नंबर है, अगेन टू से ये डिवाइड हो जाएगा। टू वन ज़ टू, टू नाइन ज़ एटीन, टू सिक्स ज़ ट्वेल्व। अगेन ये टू से डिवाइड होगा, टू नाइन ज़ एटीन, टू एट ज़ सिक्सटीन।
अगेन ये टू से डिवाइड हो जाएगा, टू फोर ज़ा एट, टू नाइन ज़ा एटीन, फोर्टी नाइन मीन्स नाइन है यूनिट डिजिट नंबर, ये टू से डिवाइड नहीं होगा। Nine plus four thirteen means ये थ्री से भी डिवाइड नहीं होगा, ये किससे होगा, सेवन से डिवाइड हो जाएगा। सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, सेवन वन ज़ा seven, means seven hundred eighty four, two multiply two multiply two multiply two, one two three four, four times two आ जाएगा, टू टाइम्स सेवन है। नंबर्स की पेयरिंग करेंगे, ओके, टू टू सेवन, और इनको हम मल्टीप्लाई कर देंगे। इस square root seven hundred eighty four का हमारे पास आ जाएगा टू टू फोर, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, मीन्स हमारे पास आ जाएगा ट्वेंटी एट। ये हमारा आंसर है। Method and prime factorisation method, जो मेथड आपको इजी लगे आप square root फाइंड करने के लिए उस मेथड का यूज कर सकते हो। वैसे आपको दोनों मेथड आने चाहिए। वीडियो अच्छी लगी please like share and subscribe. Comment करके आप मुझे बताओ कि नेक्स्ट वीडियो मुझे किस टॉपिक पे बनाना चाहिए। Thank you.